तो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि S O L, N C web या फिर रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं और वो अपने offline Exams की तैयारी कर रहे हैं। वो 6th semester के हैं और उनके पास में बीए पॉलिटिकल साइंस का सब्जेक्ट है और वो बीए प्रोग्राम कोर्स के हैं। तो भाई आज की नई वीडियो उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम आप सभी के offline Exam का Question Paper डिस्कस करने वाले हैं जो कि आप सभी के Exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वे सभी स्टूडेंट्स जो offline Exam दे रहे हैं तो ये Question Paper उनके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ठीक इसी तरीके का उनका offline Exam, offline paper आएगा। पहली चीज़ आप सभी को अपने offline Exams का फॉर्मेट अच्छे तरीके से समझना है इस वीडियो के थ्रू। दूसरी चीज़ आप सभी को पहले से ये पता होना चाहिए कि कौन-कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ताकि आप सभी के Exam में जो क्वेश्चन पूछे जाएँगे उसका आंसर आप सभी को देना हो जाए बहुत ही ज़्यादा आसान। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे सो स्टूडेंट्स नाउ सबसे पहले आप सभी को एक बात याद रखना है कि जब भी आपको कोई भी Question Paper आपका मित्र, आपका दोस्त, कोई भी सहपाठी या कोई इंटरनेट वेब पोर्टल से, आप वेब पेज से कहीं से भी आप डाउनलोड करते हो या मार्केट से परचेज करते हो तो आपको Question Paper देखते समय सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखना है कि टॉप पे जो ये लिखा है this question paper contains 4 printed pages, तो ये सबसे पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी के पेपर की पहचान है कि उसके अंदर ये मेंशन होता है कि कितने पेजेस का पेपर है। पेपर में भी आप सब मान के चलो एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हुए और आप सभी के Exam में आपको Question Paper मिलता है और यहाँ पर आपके 4 पेजेस लिखा है और लेकिन आपके पास में 2 ही पेज आए तो आप समझ जाना कि ये आपके पास में पूरा पेपर नहीं आया, आप दूसरा पेपर मांगना। दूसरी चीज़ यहाँ पर आप सभी को अपना रोल नंबर लिखना होगा। इसके अलावा serial number of Question Paper ये आपको अपने आंसर शीट पे मेंशन करना होता है, तो इसको आप ध्यान से लिखेंगे। यूनिक पेपर कोड ऐसा है कि जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं, रेगुलर कॉलेज के, एस ओ एल के, एन सी वेब के, तो ये आपके यूनिक पेपर कोड में अंतर हो सकता है, बट आपका Question Paper सेम ही है, सब्जेक्ट भी Understanding Globalization है, आप इसको देख सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स के पास में बीए प्रोग्राम का कोर्स है या फिर जिन स्टूडेंट्स के पास में पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स का कोर्स है लेकिन उनके पास में ये सब्जेक्ट है Understanding Globalization, ये कौन से सब्जेक्ट में है? ये Pol Science में है। कहाँ पर है ये? Pol Science में। तो आपके लिए ये वीडियो ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा डिसिप्लिन या मेन सब्जेक्ट का कोर्स है ये। दूसरी स्लाइड पे आएँगे, इसके अंदर यहाँ पर ये मेंशन होता है कि भाई कितने घंटे का आपका पेपर है और कितने नंबर का पेपर है। जो एस ओ एल और एन सी वेब के स्टूडेंट्स हैं वो अपने पेपर को 100 ही एज्यूम करके चलेंगे। यहाँ 75 लिखा भी आता है तो भी आप कंफ्यूज मत होना। क्यों कंफ्यूज मत होना? क्योंकि आप सबको सबसे पहली चीज़ ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि आप सभी का सी बी सी एस मोड के थ्रू सिलेबस सेम हो चुका है और दिल्ली यूनिवर्सिटी रेगुलर कॉलेज के जो स्टूडेंट्स हैं उनको प्रायोरिटी देता है। आप सभी ने अपने ओपन बुक एग्जामिनेशन दिए थे कुछ सालों पहले या कुछ सेमेस्टर पहले भी मैं कह सकता हूँ, जिसके अंदर आपके पेपर बेशक से 75 मार्क्स के लिखे आते थे, लेकिन आपका जब रिजल्ट आता था तो उसके अंदर आपको मार्क्स जो है वो 100 में से ही मिलते थे। तो आप इस चीज़ को 100 ही कंसीडर करके चलेंगे। इसके अलावा सबसे पहले आप सभी को अपना जो भी Question Paper मिलेगा आपको उस पर टॉप पर आपको रोल नंबर लिखना आएगा। इसके अलावा यहाँ पर आप अपना जो भी Question Paper सॉल्व कर रहे हो, आंसर जब लिख रहे हो, किसी दोनों में से किसी भी भाषा का आप उपयोग कर सकते हो, या तो इंग्लिश में या फिर हिंदी में, या फिर आप सेम जैसा कि आपने अपने एडमिशन के टाइम पे चूज़ किया है आप वो भी लिख सकते हो। इसके बाद में अब हम शुरू कर रहे हैं आपके क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो आप सभी के लिए सभी क्वेश्चन जो है वो सामान्य है। जो एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो एस के स्टूडेंट्स हैं उनको दस, दस क्वेश्चन आएंगे उनके पेपर में और 10 में से 5 करने होंगे। लेकिन जो रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं उनके 8 क्वेश्चन आएंगे और उनको सिर्फ 4 ही करने होते हैं। तो यहाँ पर वेटेज का आप थोड़ा सा ध्यान रखना जो एस के स्टूडेंट्स हैं। बाकी अगर कोई भी तब्दीली होती है आपके क्वेश्चन पेपर्स में तो वो उस नोटिफिकेशन से पहले आप लोगों को बताया जाएगा, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना। स्टार्ट करते हैं अपनी अगली स्लाइड के साथ में। ये फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर आ चुका है। तो आप सभी को पता है आपकी जो बुक हैगी, आपकी बुक का नाम ही अगर आप देखेंगे तो बुक का नाम ही आप सभी का ग्लो Understanding Globalization। तो globalisation का दो क्वेश्चन तो आपके Exam में कॉमन सी बात है कि दो क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा। और क्वेश्चन की शुरुआत ही है सबसे पहला कि वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं। इस वैश्वीकरण को लेकर अब तक हमारे चैनल पे 10 से ज़्यादा वीडियोस अपलोड हो चुकी है। आप उन वीडियोस को देखकर वैश्वीकरण को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। वैश्वीकरण क्या है, इसके बाद में वैश्वीकरण के आर्थिक और तकनीकी का आयाम आपसे पूछा गया है, तो ये दोनों के दोनों आयाम आप सभी के लिए अपलोड है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो वैश्वीकरण में आपके 4 आयाम होते हैं। अब वैश्वीकरण के आपके 4 आयाम होते हैं। एक राजनीतिक आयाम होता है, वो भी इंपॉर्टेंट है, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो अपलोडेड है। आपसे दो आयाम एक साथ पूछेगा तो आपको आंसर लिखने में आसानी होगी। दूसरे नंबर पे आर्थिक आयाम होता है, तीसरे नंबर पे सामाजिक आयाम होता है और चौथे नंबर पे आपका तकनीकी आयाम होता है। तो आपसे कोई से भी आपके आयाम पूछे जा सकते हैं, आपसे राजनीतिक आयाम भी पूछे जा सकते हैं, आपसे आर्थिक आयाम भी पूछे जा सकते हैं। दो पे पूछने की उम्मीद है। क्वेश्चन ऐसा ना पूछकर अलग तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। आयामों को छोड़कर भी आपके क्वेश्चन कई बारी वैश्वीकरण के आपसे नकारात्मक प्रभाव पूछ लिए जाएंगे, वैश्वीकरण के आपके परिणाम पूछ लिए जाएंगे, वैश्वीकरण का प्रतिरोध क्यों हो रहा है, वैश्वीकरण जो है उसे हर देश अपना क्यों रहा है, भारत जैसे देश पर वैश्वीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं। बाकी Exam जैसे नियर आएंगे हमारी ओर से आप सभी के लिए सारी की सारी तैयारी करवाई जाएगी और आप सभी के लिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अपलोड कर दिए जाएंगे। ऑलरेडी भी अपलोडेड है और उस समय भी आप सभी के लिए मैराथन क्लासेस भी लाई जाएगी। सेकंड क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो ये Question Paper जो है आप सभी के लिए बाई लैंग्वेज है। यहाँ पर देखेंगे आप इस वाले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, शांति बहाल करने में और दूसरा मानव अधिकारों की सुरक्षा यानी मानव अधिकारों की रक्षा में संयुक्त राष्ट्र संघ के दो महत्वपूर्ण कार्य आपको बताने हैं। तो ये क्वेश्चन की वीडियो अभी आप सबके लिए फिलहाल अपलोड नहीं है, लेकिन जल्द से जल्द हम आप लोगों के लिए अपलोड कर देंगे। बाकी अगर आप लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी के लिए और भी जो वीडियोज़ है वो आती रहेगी।
ये सेकंड क्वेश्चन है, आपको महत्वपूर्ण कार्य बताने। वैसे मैं आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर भी बता देता हूँ, तो आप सभी को बताएँ कि भाई संयुक्त राष्ट्र संघ के साथ में एक संस्था है जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सामाजिक आर्थिक परिषद में बहुत सारी संस्थाएं हैं वो काम करती है, उसका नाम है U N H R C, U N H R C, United Nation Human Right Commission. तो ये कमीशन इंटरनेशनल लेवल पर ये क्या करती है, देखती है कि भाई कैसे मानव अधिकारों की रक्षा देशों में हो रही है कि नहीं। एक तो आपको ये इसके संदर्भ में यूएनएचआरसी को थोड़ा सा एक्सप्लेन करना है और इसके कब कभी से उन्होंने मानव अधिकार की रक्षा के लिए कदम उठाए, आपको ये बताना है। दूसरा, शांति बहाल करने में, तो शांति बहाल करने में ना केवल यूएनएचआरसी की भूमिका है, इसके अलावा आपको एससी की याद, एससी की भी याद रखना है। एससी मतलब क्या है, सिक्योरिटी काउंसिल, यानी हिंदी में हम बोलते हैं सुरक्षा परिषद। तो सुरक्षा परिषद कई बारी क्या करती है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब भी, भी दो देशों के बीच में विवाद होता है तो उन विवादों को रिजॉल्व करवाने में या फिर किसी देश में शांति सेना भेजने में भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो या तो वो प्यार से यूएनएचआरसी के थ्रू, जब वहाँ पर मानवाधिकारों का हनन हो रहा हो तो उसके थ्रू, या फिर जो है सुरक्षा परिषद या फिर आम सभा के थ्रू जो भी बिल पारित होते हैं जो भी उसके खिलाफ निर्णय लिए जाते हैं, या तो खिलाफ में होगा या उसके पक्ष में होगा, जैसा भी होगा। Next question, question number third आपसे पूछा गया, अगर आप देखेंगे G seventy seven, G seventy seven क्या है, आपको आपके पेपर में जी सेवन भी पूछा जा सकता है, जी टेन भी पूछा जा सकता है और जी सेवेंटी सेवन भी पूछा जा सकता है। अब ये जी का मतलब क्या है इन सब में, तो ये ग्लोबल, ग्लोबल सेवेंटी सेवन देश क्या है आपको सबसे पहले ये बताना है। तो विश्व के जो सतहत्तर देश ऐसे हैं, विकासशील देश और विकसित देश, उन्होंने अपना एक संगठन बना रखा है और विकासशील देशों की हितों के संरक्षण में जी सेवेंटी सेवन की क्या भूमिका है इसको आपको बताना है। तो इस वाले क्वेश्चन का आंसर भी जल्द से जल्द आप सभी के लिए अपलोड हो जाएगा और बिल्कुल बेहतरीन तरीके से। तो विकासशील देशों में कोई भी संगठन है, आप सभी को पता है, कोई भी संगठन, चाहे जी टेन की बात क्यों ना कर दे, चाहे जी सेवन की बात क्यों ना कर दे, चाहे जी सेवेंटी सेवन की बात क्यों ना कर दे, या इसके अलावा आपके सिलेबस में ब्रिक्स वगैरह भी है, तो आपसे पेपर में हो सकता है ब्रिक्स के बारे में पूछ ले, आपके सिलेबस में ईयू भी है तो ईयू के बारे में पूछ ले। तो कोई भी संगठन है वो देशों के हितों में रक्षा कैसे करता है, जैसे आपसी विवाद होते हैं अगर उसके सदस्य देशों के, तो उसके बातचीत से सुलझ जाता है। सबसे पहला उसके हितों की रक्षा ऐसे होती है, देशों के बीच में मतभेद खत्म करके उनके बीच में व्यापारिक या फिर आप दूस-, एक दूसरे के संबंध जो है उसको सुधारने में मदद करता है, एक दूसरे के साथ में संधियाँ कर कर, विकास परियोजना कर कर, मुक्त व्यापार की संधियाँ कर कर, ये ऐसे हितों को बढ़ावा देते हैं। आपको यह वाला क्वेश्चन ध्यान रखना है। इसके बाद में question number four, next question आप सभी के सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा गया है जैव विविधता क्या है, जैव विविधता का क्या महत्व है। अब तक मोस्ट पॉपुलर वीडियो में हमारी यही है, जो कि ढाई लाख से भी प्लस वीडियोज़ आप सभी के लिए व्यूज़ उस वीडियो पे आ चुके हैं और बहुत ज़्यादा आप सभी का प्रेम मिला है। सबसे ज़्यादा पॉपुलर मेरी इसी टॉपिक की वीडियो हुई है और आप सभी का इतना प्रेम है, इसको वीडियो को मैंने इतने अच्छे तरीके से बनाया है कि ज़्यादातर वीडियो पे सबसे ज़्यादा आज भी व्यूज़ मेरी इसी वीडियोज़ पे आती है। तो आप सभी के लिए मैं ये कहूँगा कि एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखना कि भाई जैव विविधता क्या है, आपके मन में जैव विविधता को लेकर कोई भी डाउट नहीं रहेगा।
इस बात की मेरी 100% गारंटी है। आप बिल्कुल समझ जाएंगे जैव विविधता क्या है। हालांकि वो वीडियो पुरानी है, मैं जल्द से जल्द नई वीडियो भी लाऊंगा, लेकिन आप लोग जैव विविधता क्या है ये पूरा आप समझ जाएंगे। और साथ साथ जैव विविधता की क्षति यानी जैविता, जैव विविधता जो है वो डैमेज कैसे हो रहा है, इसके आपको कारण बताने हैं। तो ये क्वेश्चन भी आप सभी के लिए जल्द से जल्द अपलोड हो जाएगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी, अगर आप लोगों को लगता है हमारी वीडियो से कोई भी वैल्यू मिल रही है, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें, क्योंकि जितने ज़्यादा संसाधन आप हमारी हेल्प करोगे, हम आपकी हेल्प करेंगे। हम आपके लिए और भी बड़ा कर रहे हैं और भी ज़्यादा संसाधन आप लोगों के लिए जुटाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि आप सभी के लिए और ज़्यादा हेल्प हो सके। आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कॉलेज नहीं जा सकते, लेकिन घर पे बैठे-बैठे अपनी क्लास लेना चाहे तो क्लास ले सकते हैं। आप रात को लेना चाहे रात को ले सकते हैं। आप जॉब कर रहे हो, जॉब के दौरान आपको क्लासेस चाहिए लेकिन कहीं कोचिंग ज्वाइन नहीं कर सकते, इतना कंटेंट हम आपको देते हैं, इतने फ्री नोट्स आप सभी के लिए प्रोवाइड कराते हैं कि इतना कोई भी फ्री में नहीं करता। पेबल क्लासेस ही आपको मिलती है या फिर पेबल क्लासेस नहीं भी मिलती तो कोई भी यूट्यूबर्स कल को अपने नोट्स बनाकर सेल करना स्टार्ट कर देता है। तो अगर आप चाहते हैं कि हम लोग आप लोगों के लिए और ज़्यादा मेहनत से इसी तरीके से कार्य करें तो आप हमें ज़रूर सपोर्ट करें। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, क्या वैश्वीकरण ने राष्ट्रों के अंदर और उनके बीच में असमानताओं को बढ़ाया है? अब ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन भी है। वैश्वीकरण ने राष्ट्रों के अंदर और उनके बीच में असमानताओं को बढ़ाया है। कैसे? आप सभी को बताया वैश्वीकरण का ज़्यादातर लाभ सिर्फ दो तरह के देशों को हुआ है। पहला वे देश जो कि विकसित देश है, पूंजीवादी देश है, और दूसरे वो देश जो कि विकासशील देश है। क्योंकि विकासशील देश और विकसित देश जो है, इन दोनों तरह के देशों की जो कंपनियां हैं वो विश्व के अलग-अलग देशों में जाती है, अल्प विकसित देशों में जाती है, वहाँ व्यापार करती है, वहाँ व्यापार करने के बाद में उस देश से प्रॉफिट गेन करती है और अपने देश में उस सारे प्रॉफिट को ले जाती है। कई बार क्या होता है, विकासशील देशों की जो कंपनियां हैं वो जाती है विकासशील देशों में, वहाँ व्यापार करती है, वहाँ अपनी इंडस्ट्री स्थापित करती है, वहाँ पर कच्चा माल लेती है, सस्ते दामों में मजदूर लेती है और वहाँ से वो अपनी वो सेवा दूसरे देशों को प्रोवाइड करवाती है। और दूसरे देशों को जब वो सेवा प्रोवाइड कराती है तो उससे अधिक लाभ मिलता है। कोई भी वस्तु है हमारे देश में, जैसे इंडस्ट्री अमेरिका या कोई भी आती है कंपनी, तो सस्ते मजदूर मिल जाते हैं, यहाँ पर वो अपने वस्तु का मैन्युफैक्चर करवाती है और विदेशों में महंगे दामों पर बेचती है। Example मैं आपको एक बीपीओ का Exam दूंगा इस जगह पर। बीपीओ जैसे कॉल सेंटर आप सबने सुने होंगे। बीपीओ में क्या होता है, आप सब, मैं इस जगह पर इंटरनेशनल कॉल सेंटर की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर इंग्लिश में आपको कॉलिंग करनी होती है। अगर आप देखिए, अगर आप देखिए तो यहाँ पर अगर हम देखें कि अमेरिका में अगर कोई भी बीपीओ है, अगर वो अपने श्रमिकों से काम करवाना चाहता है तो उसको अपनी श्रमिकों को कम से कम तीन सौ डॉलर उसको पेमेंट के रूप में उसे देना पड़ेगा एक श्रमिक को कॉलिंग के लिए। लेकिन भारत के अंदर अगर हम देखें एक कॉल सेंटर में जो नॉर्मल अच्छी से अच्छी जॉब करता है, ये तीन सौ डॉलर को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे सेवेंटी फाइव से, तो आप लोग देखेंगे ये सात या इक्कीस, ये इक्कीस हज़ार रुपये तो ऐसी बन गई। किसी भी कॉल सेंटर में इक्कीस हज़ार जॉब नहीं होता। अगर कोई अच्छी खासी इंग्लिश बोलता भी है, इंटरनेशनल कॉलेज को भी अटेंड करता है, तो उसकी पंद्रह से सोलह हज़ार सैलरी होती है, हद मार के उसकी अट्ठारह हज़ार सैलरी होती है, इतनी सैलरी नहीं होती।
लेकिन ये काम देखो, अगर उसको वहाँ पर से अभी पाँच सौ मैंने इसमें प्लस नहीं किया, वैसे तो टोटल साढ़े बाईस हज़ार रुपये तक सैलरी बनेगी कैलकुलेट करेंगे तो। और ये काम उनका दस हज़ार रुपये तक में या पंद्रह हज़ार रुपये तक में ईजीली हो जाता है। और इस बीच का जो पैसा होता है वो प्रॉफिट उनको मिल जाता है। इसीलिए इसने क्या किया है, वैश्वीकरण ने विदेशी कंपनियाँ जब से हमारे देश में आ रही है, उन विदेशी कंपनियों ने ज़्यादा लाभ कमाया है और हमारे देश से अधिक प्रॉफिट गेन करके, मजदूरों का शोषण करके भी इसने देशों के बीच में असमानताओं को बढ़ा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर एट है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, स्लाइड नंबर एट है हमारी। इस क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि विकास बनाम पर्यावरण विवाद के संदर्भ में रियो सम्मेलन की घोषणा कीजिए। अभी रियो सम्मेलन आई होप आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो आप, आप जान लेंगे, और बाकी इसके लिए डीप से वीडियो आप लोगों को जल्दी मिल जाएगी। रियो सम्मेलन क्या था, तो ब्राजील का एक शहर है रियो डी जनेरियो, वहाँ पर उन्नीस सौ उन्नीस सौ बानवे में एक अर्थ समिट हुआ था, इसे पृथ्वी सम्मेलन कहते हैं। ये जो पृथ्वी सम्मेलन है, ये जो अर्थ समिट है, ये आखिर हुआ क्यों था, तो ये पर्यावरण को संरक्षित करने में सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर यूएनओ के द्वारा, यूएनओ की एक संस्था है जिसका नाम है यूएनईपी, एक तो ये, और इसके अलावा आपको ध्यान रखना है यूएनएफ ट्रिपल सी, इसके द्वारा इस संस्था, इस इन संस्थाओं के द्वारा ये रियो सम्मेलन करवाया गया था और इन संस्थाओं के थ्रू ही पूरी दुनिया का सबसे पहली बार ध्यान आकर्षित किया गया था कि भैया हमारा पर्यावरण जो है वो क्यों खतरे में। तीन कारण इसमें आए थे, एक वनों की कटाई, सबसे पहला ध्यान रखना है आपको वनों की कटाई, वनों की कटाई, इसकी वजह से। दूसरा हमारा जैव विविधता, जैव विविधता ये खतरे में, विविधता। और तीसरी बात करें तो हम जलवायु परिवर्तन या ग्लोबल वार्मिंग, जलवायु परिवर्तन, ये तीन फैक्टर इसके अंदर निकल के आए थे। जलवायु परिवर्तन, ये तीन फैक्टर निकल के आए थे और इससे, इसके अंदर बहुत सारे सौ से अधिक देशों ने भाग लिया था। मैं डीप से बताऊंगा, आप लोगों को वीडियो मिलेगी, आप लोग देखते रहना और आप लोगों की गारंटी दे रहा हूँ मैं फर्स्ट डिवीजन से पास होगे अगर आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहोगे। लास्ट ईयर के आप वीडियोस देखिए या उससे पहले की वीडियोस देखिए, कितने स्टूडेंट्स का प्रेम मिला हुआ है, कितने स्टूडेंट्स के कमेंट आए हुए हैं, उसमें आपको पता चल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद, इंटरनेशनल टेररिज्म को डिफाइन करना है। ये वीडियो आप लोगों के लिए अपलोडेड है, वैसे तो ये नॉर्मली अपलोड की है, लेकिन फिर भी सेवन थाउजेंड फर्स्ट पार्ट पे व्यूज़ आ चुकी है और जो सेकंड पार्ट है उसमें भी थ्री थाउजेंड से प्लस व्यूज़ आ चुकी है। तो आप सभी का प्रेम मुझको उस वीडियो में मिला है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि वो कितना अच्छा है आपके लिए। इन सारी वीडियोस का ये मैं कहूँ प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, या फिर आप आई बटन पे क्लिक करके भी वो सारा का सारा एक्सेस कर सकते हो। और अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद की आपको इसके अंदर क्या बतानी है, एक तो इसकी प्रकृति बतानी है और दूसरा इसकी मुख्य विशेषताओं को बताना है। तो आतंकवाद तो आप अच्छे तरीके से समझ जाएंगे, इसकी प्रकृति क्या है और इसकी क्या विशेषता है, ये भी उस वीडियो में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। लेकिन मेन वीडियो आपके एग्जाम के टाइम पे ही मिलेगी और वो मैराथन वीडियोज वही करेगी जिसमें आप लोगों को लॉन्ग क्वेश्चन में बिल्कुल अच्छे तरीके से समझाया करूँगा।
इसके अलावा अगला शॉर्ट नोट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है शॉर्ट नोट। शॉर्ट नोट आप सभी ज़रूर अटेंड करा करो, क्योंकि इन शॉर्ट नोट से आप सभी को Exam में ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। शॉर्ट नोट आप सभी के लिए क्यों फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसमें कम लिखना होता है कंपेयर टू अगर एस के स्टूडेंट्स हैं तो एक क्वेश्चन पाँच क्वेश्चन करने होते हैं और हंड्रेड मार्क्स का पेपर है तो एक क्वेश्चन आपके बीस नंबर का बनता है, जिसमें से आपको टीचर ज़्यादा अच्छा लिखने के बाद भी आपको सिर्फ फोर्टीन, फोर्टीन नंबर ही देता है। एक एवरेज में बता रहा हूँ, वो भी बहुत ज़्यादा है, नहीं तो बारह के करीब ही देता है। लेकिन शॉर्ट नोट ऐसा अगर आपको कम भी लिखना होता है, दस नंबर का क्वेश्चन होता है क्योंकि, तो इसमें आपको आठ नंबर लगभग मिल ही जाते हैं, आठ नहीं तो सात भी मिलते हैं। दो शॉर्ट नोट से आपको चौदह तो पक्का मिल जाएंगे अगर नॉर्मल आंसर भी लिखा हुआ अच्छा लिखा होता है तो इससे भी ज़्यादा होता है। तो शॉर्ट नोट में आपको ये करना है, इसमें कुछ चीज़ें आपसे पूछी गई है, जैसे एंटी globalisation मूवमेंट, इसके अलावा human development index, global warming और एयर पोल्यूशन। इसको हिंदी में भी समझ लेते हैं, एयर पोल्यूशन, ग्लोबल वार्मिंग तो आप समझ ही गए होंगे, वैश्विक ताप। इसके अलावा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, मानव विकास सूचकांक, और इसके अलावा एंटी globalisation मूवमेंट, यानी globalisation के जो विरोध में जो आंदोलन हो रहे हैं उसके बारे में बात हुई है। वैश्वीकरण का विरोध में जो आंदोलन हुए, मानव विकास सूचकांक है, भूमंडलीकरण, तापन या फिर वैश्वीकरण, वैश्विक तापन आपसे ये भी पूछा जाता है, या वायु प्रदूषण। तो वायु प्रदूषण तो एक कॉमन टॉपिक है, आप सबको पता है क्यों हो रहा है। ग्लोबल वार्मिंग की वीडियो आजकल में आप सभी को मिल जाएगी, पिछले साल भी अपलोड की थी, आप उनका भी सहारा ले सकते हैं। ये कुछ टॉपिक्स हैं जो आप लोगों के लिए भी फिलहाल अपलोड नहीं है, बट जल्द से जल्द मैं अपलोड करूंगा। आप सभी अपने एग्जाम्स की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि जो, जो पीजी कोर्स के जो स्टूडेंट्स हैं जिनके Exam चार तारीख से स्टार्ट है, जो हिंदी ऑनर्स, हिंदी के स्टूडेंट्स हैं, हिंदी एमए से जो कर रहे हैं, उन सब के एग्ज़ाम्स की जो फाइनल डेट शीट है वो आ चुकी है, और उन सभी के एक दो दिन में इस संडे तक उनके जो एडमिट कार्ड्स हैं वो भी रिलीज़ हो जाएंगे। इसके अलावा फिर ऑनर्स वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके एडमिट कार्ड भी आ जाएंगे। अब वो स्टूडेंट्स जो बीए प्रोग्राम कोर्स के हैं, माना कि आप सभी का Exam मई के लास्ट के लगभग में है, लेकिन आप सभी पे भी ज़्यादा टाइम नहीं बच गया। अगर आप सभी ने अभी भी अपने एग्जाम्स की तैयारी शुरू नहीं करी तो आप सभी को दिक्कत हो जाएगी। अब आपके पास में ऐसा भी नहीं है कि आप फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हो, अरे चल कोई नहीं अभी नहीं अगले बार देख लेंगे हम, ऐसा भी नहीं है। आप एक सेमेस्टर खत्म होने का मतलब आप Exam के पैटर्न को एस के अगर नहीं समझे हो तो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं आपका दो मिनट ज़रूर ख़राब करूँगा, लेकिन आप लोगों को ये बात समझ में आ गई तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। देखिए यहाँ पर क्या है कि अगर आप देखेंगे तो एक Exam आपके हो रहे हैं मार्च के करीब में, एक Exam हो रहे हैं आप सभी के जून के करीब में, मई जून के करीब में, और एक Exam आपके हो रहे थे नवंबर के करीब में, नवंबर के करीब में। एक Exam आपके कब हो रहे हैं? नवंबर के करीब में। अब एक Exam यहाँ पर आपको दिसंबर का समझना है। अगर आपके offline Exam होते हैं तो ध्यान रखना है, अभी जैसे जून में हो रहा है, अगले बच्चों का दिसंबर में होगा। ओपन बुक एग्जामिनेशन मार्च में आपने दिया था, आप अपने पुराने एडमिट कार्ड्स को या पेपर्स को देख सकते हैं, आपको याद आ जाएगा। और उससे पहले आपने असाइनमेंट या फिर जो भी अपने, अपना ओपन बुक एग्जामिनेशन है वो दिया था। ये जो ओपन बुक एग्जामिनेशन का पैटर्न था वो इस टाइम था, इस टाइम था। और इस टाइम पे जो पैटर्न आपका लोगों का था भी, तो इसके अंदर देखेंगे जो भी Exam आप सभी के मार्च में होते हैं या फिर जो जून में भी अभी हो भी रहे हैं, तो थोड़ा सा कंसीडर करना है इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझना। जो मार्च में हो रहे थे वो एक, तीन और पाँच सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के थे, और जो नवंबर में हुए थे वो दो, चार, छः सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के थे। यहाँ पर भी यही है कि ये दो, चार, छः। अभी फॉर एग्जांपल आप 6th सेमेस्टर के भी जून में Exam दोगे, मई जून में, इसको मई जून कर लेना, आप समझ आओगे। मई जून में Exam 6th semester के दे रहे हो या फिर 4th semester के बच्चे दे रहे हो। अब आप अगर आपकी गलती से बैक आती है तो इस सेमेस्टर में SOL, क्योंकि SOL के पास में ऐसी फैसिलिटी नहीं है रेगुलर कॉलेज की तरह, तो आप सभी के लिए क्या है, SOL वाले बच्चों के लिए वो फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर का Exam सिर्फ इस टाइम ले रहे हैं। अगर आपका गलती से 6th semester में बैक आया तो आप इस सेमेस्टर में नहीं दे पाओगे, आप Exam दोबारा जून में ही दोगे और इसके वजह से आपका पूरा साल भर बर्बाद जाएगा। अगर आप जिन बच्चों को ये बात अभी समझ नहीं आ रही, गलती से कोई बच्चा बैक मत ले आना, नहीं तो आप सभी को बहुत दिक्कत हो जाएगी। मुझे ऐसा लगता है आज की इस वीडियो से आपको वैल्यू मिलेगी और इसके आंसर्स भी जल्दी, और भी जो Question Papers है मैं आप लोगों के लिए जल्दी जल्दी लेकर आऊँगा। मेरी तरफ से भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज होगी जो आप लोगों को सिर्फ वही क्वेश्चन करने हैं, उसके अलावा आपको कोई और क्वेश्चन नहीं करना। बेस्ट आंसर्स की सीरीज मिलेगी। अगर आप लोग हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमारे साथ इस तरीके से कनेक्ट हो सकते हैं। ये नंबर आप सभी के स्क्रीन पर शो हो रहा है, ज़ीरो थ्री वन थ्री और ये थ्री वन। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, eight two eight seven zero three one three three one ये नंबर है। अगर आप लोग हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं व्हाट्सअप पे तो वहाँ कनेक्ट हो सकते हैं। लड़की लड़कों के अलग व्हाट्सअप ग्रुप है, हमारे ग्रुप्स में ज्वाइन होना चाहते हैं तो वो ग्रुप्स में ज्वाइन होना सकते हैं। टेलीग्राम पे हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं वहाँ जुड़ सकते हैं। Instagram पर आप हमारी कोई भी क्वेरी अपनी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं वहाँ शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप Facebook पे हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो वो भी हो सकता है, उसका link भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बाकी मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। अगली वीडियो की अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।